हेलो, सभी को नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? और आज का जो हमारा टॉपिक है वो कौन सा होगा? देखो भाई, हम क्या करने हैं, हम जो हैं वो B.Ed B.Ed 1st year के अंदर जो पेपर वन है ना, उसको हम लोग बोल कर रहे हैं। B.Ed B.Ed 1st year का पेपर वन हमारा चल रहा है और इस पेपर वन की चार क्या है, यूनिट है। इसकी चार क्या है, यूनिट है। और आज हम लोग जो यूनिट फोर्थ है, जो यूनिट आपकी फोर्थ है यानी कि चौथी जो यूनिट है ना, वो हम लोग आज शुरू करेंगे। आपकी तीन यूनिट हो चुकी है, मैंने आपको करवा दी तीनों यूनिट। आज हम चौथी यूनिट को क्या करेंगे, शुरू करेंगे। तो देखिए जो चौथी यूनिट है इसके अंदर इसको करने के बाद इसके जितने भी पांच या छह या चार जो भी क्वेश्चन बनेंगे, जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको करवा दूंगी। इसको करने के बाद लगभग पांच क्वेश्चन तो बनेंगे ही बनेंगे। इसको करने के बाद जो है हमारा जो पेपर वन का जो सिलेबस है वो बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा। फिर पेपर वन में कुछ नहीं रहा आपका, बिल्कुल एकदम कंप्लीट हो जाएगा सिलेबस। और जो मैंने आपको जो करवा रही हूँ ना, इसे बाहर एग्जाम में कुछ नहीं आएगा, पूरा का पूरा पेपर जो है वो कवर करेगा ये जो मैंने आपको करवाया है। तो देखो आज का जो हमारा टॉपिक है वो क्या है, आज का हमारा टॉपिक क्या है कि जो ये बाल्यकाल है, बाल्यकाल किसे कहते हैं? बाल्यकाल जिसको कि आप इंग्लिश में क्या बोलते हैं, चाइल्डहुड बोलते हैं। बाल्यकाल, बाल्यकाल किसे कहते हैं, पहली बात तो ये बाल्यकाल किसे कहते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे कि जो निर्धनता का यानी कि जो गरीबी है, निर्धनता, निर्धनता का तथा वैश्वीकरण का, निर्धनता का तथा वैश्वीकरण का इस बाल्यकाल पर क्या प्रभाव पड़ता है। जो निर्धनता है, पॉवर्टी है, या फिर वैश्वीकरण यानी कि ग्लोबलाइजेशन, इनका एक बालक के ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है। अगर कोई बालक निर्धन घर से है, गरीब है, तो उस गरीबी का बालक पर क्या प्रभाव पड़ेगा। एक बात करेंगे कि वैश्वीकरण क्या होता है और वैश्वीकरण का बालक के ऊपर ग्लोबलाइजेशन का क्या प्रभाव पड़ता है। तो पहले तो हम बात कर लेते हैं कि बाल्यकाल किसे कहा जाता है। बाल्यकाल किसे कहा जाता है, पहले हम लोग ये बात कर लेते हैं। अब देखो, जब मानव एक जो बच्चा है, कोई भी बच्चा हो, जब वो जन्म लेता है तब उसकी शैशवावस्था उसको कहा जाता है। शैशवावस्था, जब एक बच्चा जन्म लेता है तो बच्चा एक शिशु होता है, छोटा शिशु, उसको शैशवावस्था कहा जाता है। और अलग-अलग विद्वानों ने क्या कहा, अलग-अलग बात बताई, लेकिन सर्वमान्य क्या है कि जीरो से छह वर्ष का जो बालक है वो शिशु कहलाता है, यानी कि शैशवावस्था के अंदर ही वो होता है। इसकी जो अवस्था है वो कौन सी होती है, वो बच्चा होता है।
शिशु होता है। कितना? जीरो से छह साल का बच्चा। लेकिन ये कहता है कि जो छह से बारह साल का जो बच्चा होता है फिर वो बालक कहलाता है, वो शिशु नहीं कहलाता। क्या कहलाता है? बालक। और आयु क्या है? छह से बारह वर्ष तक की है। और इसको हम लोग किस नाम से जानते हैं? इसको हम लोग बाल्यावस्था के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? इसको हम लोग बाल्यावस्था के नाम से जानते हैं। क्लियर? क्या कहा मैंने कि भाई जो बाल्यकाल है, जो इसके अंदर बच्चा जो है जब जन्म लेता है तो शिशु होता है, जीरो से छह वर्ष का वो शिशु ही कहलाता है। जब एक शिशु जो होता है ना जीरो से छह वर्ष का, वो धीरे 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 ग्रोथ करता है, उसका शारीरिक, मानसिक और सामाजिक विकास धीरे धीरे होता है। और अगर हम सही अर्थों में कहें तो जो बालक का सामाजिक विकास है वो छह साल के बाद ही शुरू होता है। जब वो बच्चा स्कूल में जाता है, अलग-अलग प्रकार के बच्चों से मिलेगा स्कूल में, अलग-अलग प्रकार के टीचर्स से वो जब वो मिलेगा, तो उसका सही अर्थों में क्या शुरुआत होती है, उसकी बाल्यकाल की शुरुआत हो जाती, सामाजिक की शुरुआत हो जाती है। तो छह से बारह साल का बच्चा जो है वो बालक कहलाता है। तो जो बालक होता है वो समाज को, दुनिया को समझने लग जाता है। छह साल तक का बच्चा कुछ नहीं समझता, लेकिन छह से बारह साल तक के बीच में बच्चे का जो शरीर है वो इतनी तेजी से नहीं बढ़ता जितनी तेजी से बच्चे की बुद्धि का विकास होता है। बच्चा क्या सीखता है? पढ़ना सीखता है बच्चा, फिर बच्चा लिखना सीखता है, समाज के साथ वो कांटेक्ट करता है। बच्चा जो है वो समाज के साथ क्या करता है? कांटेक्ट करता है, पढ़ना सीखता है बच्चा, लिखना सीखता है, ठीक है। फिर इस अवस्था में जो बालक होता है ना, बालक, उसके अंदर जो है अनेक प्रकार का जो ज्ञान है, उस ज्ञान की शुरुआत होती है। आप ये मान सकते हो कि ज्ञान की क्या होती है, बच्चे के अंदर शुरुआत होती है छह से बारह साल के बालक के अंदर। फिर जो इस अवस्था के अंदर जो बालक होगा वो बालक के अंदर रचनात्मकता का गुण पाया जाता है। रचनात्मकता का क्या पाया जाता है? गुण पाया जाता है। आप कहोगे मैडम ये क्या है रचनात्मकता? इसको आप लोग इंग्लिश में क्या बोलते हो? क्रिएटिविटी बोलते हो। क्या बोलते हो? क्रिएटिविटी बोलते हो। बच्चा रचनात्मक हो जाता है, क्रिएटिव हो जाता है। तो आपने ये देखा होगा कि ज्यादातर जो टीचर होते हैं ना, वो छह से बारह साल की अवस्था के अंदर बच्चे को कोई चार्ट, कोई मॉडल है ना, कोई चित्र बनाने के लिए अक्सर देते हैं। स्कूल में दिया जाता है कि आप ये मॉडल बनाकर लाइए, आप ये चित्र बनाकर लाइए, आप ये चार्ट बनाकर लाइए। तो स्कूल के अंदर इस प्रकार से दिया जाता है। तो देखिए जो बच्चा है वो जो बनाकर बड़ा खुश होता है। बच्चा है जो चार्ट, चित्र और मॉडल को बनाकर क्या होता है, बड़ा खुश होता है, क्योंकि बच्चे के अंदर रचनात्मकता का क्या पाया जाता है, गुण पाया जाता है। बालक के अंदर रचनात्मकता का क्या पाया जाता है, गुण पाया जाता है। और बच्चे के अंदर कितने भी हम इस अवस्था में बच्चे को लैंग्वेज सिखा सकते हैं। एक जो बच्चा है, जब वो बच्चा, एक मिनट भाई, एक बच्चा जब वो किस अवस्था में होता है, जब बच्चा बाल्यावस्था के अंदर होता है तो बालक को आप कितने भी लैंग्वेज सिखा सकते हो। बाल्यकाल के बाद यानी कि 12 वर्ष के बाद बच्चे को नई नई लैंग्वेज सिखाने के लिए तो विशेष प्रयास करना पड़ता है। बच्चा थोड़ा कम सीखता है नई नई लैंग्वेज, लेकिन 12 साल तक के बच्चे को आप कितनी भी लैंग्वेज सिखा सकते हो, बच्चा क्रिएटिव होता है। उसके बाद ये बच्चे की गैंग एज होती है, गैंग एज होती है, जिसको क्या कहा जाता है कि समूह की आयु कहा जाता है। समूह की क्या कहा जाता है? आयु कहा जाता है। यानी कि बच्चा कैसे रहता है? गैंग बनाकर रहता है, समूह बनाकर रहता है। छह से बारह साल का बच्चा, छह साल तक का बच्चा खिलौने से खुद ही खेलता है, उसको दूसरे साथियों की जरूरत नहीं होती। लेकिन बाल्यकाल के अंदर बच्चे को दूसरे साथियों की जरूरत होती है। देखो मैं आपके ये पॉइंट टू पॉइंट लिख देती हूँ ताकि आपको अच्छी तरह समझ में आ जाए। तो पहली बात तो क्या कि बच्चे का जो मानसिक विकास होता है, बच्चे का क्या होता है? मानसिक विकास तेजी से होता है, शारीरिक विकास की बजाय मानसिक विकास ज्यादा होता है। उसके बाद बच्चे के अंदर रचनात्मकता का गुण पाया जाता है। रचनात्मकता का क्या पाया जाता है? बालक के अंदर गुण पाया जाता है। उसके बाद ये समूह की आयु है। ये क्या है? समूह की आयु है, यानी कि इसको हम लोग गैंग एज बोल सकते हैं। जब बच्चा किसमें रहता है? जब बच्चा हमेशा ग्रुप बनाकर रहता है, अपने साथियों के साथ बच्चा खेलता है। उसके बाद बच्चे की औपचारिक शिक्षा का ये काल है। बच्चे की जो औपचारिक शिक्षा की आयु है, औपचारिक शिक्षा की आयु माना फॉर्मल एजुकेशन। औपचारिक शिक्षा का मतलब क्या होता है कि जो फॉर्मल एजुकेशन है ना, वो बच्चे की इस अवस्था में शुरू होती है। क्यों? क्योंकि छह वर्ष का बच्चा स्कूल जाने के लायक होता है। तो बच्चा जब स्कूल में जाएगा तो बच्चे की जो फॉर्मल एजुकेशन है वो बच्चे की क्या हो जाएगी? शुरू हो जाएगी। बच्चे की क्या हो जाएगी? फॉर्मल एजुकेशन की क्या होती है? बालक की शुरुआत होती है। फिर हम यूं भी कह सकते हैं कि ये जीवन का अनोखा काल है। ये जीवन का क्या है? अनोखा काल है। अनोखा काल का मतलब क्या कि इस काल के अंदर, इस समय के अंदर बच्चों की बुद्धि के बारे में, बच्चे के मन के बारे में समझना आसान नहीं है। ये अवस्था इतनी अजीब होती है कि माता-पिता भी कई बार बच्चों को नहीं समझ पाते। तो ये जीवन का एक अनोखा काल है जब बच्चे के दिमाग के अंदर, बच्चे की बुद्धि के अंदर ज्ञान का एक विस्फोट होता है।
ज्ञान का क्या होता है? एक विस्फोट होता है, क्योंकि छह साल तक बच्चा ज्ञान नहीं सीखता, वो धीरे धीरे बस शारीरिक और मानसिक रूप से बढ़ता है। लेकिन छह साल के बाद बच्चे के जीवन में ज्ञान का विस्फोट होता है। बच्चे को अनेक जो ज्ञानप्रद जो बातें हैं वो बच्चा स्कूल में जाकर सीखेगा, समाज में सीखेगा, माता पिता बच्चे को अनेक बातें सिखाएंगे और इससे बच्चे के अंदर क्या होता है? ज्ञान का एक विस्फोट होता है भाई, जिसको हम कह सकते हैं कि ये जीवन का क्या है? अनोखा काल है। उसके बाद ये मिथ्या परिपक्वता की आयु है, ये मिथ्या परिपक्वता की आयु है, यानी कि झूठी परिपक्वता होती है। मैच्योरिटी जो होती है ना बच्चे की सच नहीं होती। बच्चा छह से बारह साल का बच्चा ये सोचता है कि मैं मैच्योर हो चुका हूं, मैं समझदार हो चुका हूं, लेकिन वास्तव में वो मैच्योर नहीं होता। बच्चा हर बात में अपनी टांग अड़ाएगा घर के अंदर, कहेगा कि ये काम ऐसे कर लो, ये काम वैसे कर लो, ऐसे करेंगे तो ऐसे हो जाएगा, वैसे करेंगे वैसे हो जाएगा। तो बड़े यूं कहते हैं बच्चे को कि तू चुप रह, तू ज्यादा मत बोल, क्योंकि ये जो तू छोटा है अभी तेरे को अक्ल नहीं है, इतने ज्ञान नहीं है। लेकिन बच्चे के अंदर जो परिपक्वता होती है ना, जो मैच्योरिटी होती है बच्चे के अंदर, जो परिपक्वता होती है बच्चे में, जो मैच्योरिटी होती है ना, वो झूठी होती है भाई। बच्चा वास्तव में परिपक्व नहीं होता, वास्तव में बच्चा मैच्योर नहीं होता, झूठी झूठी मैच्योरिटी होती है। बच्चा अपने आप को क्या समझेगा? परिपक्व समझता है। उसके बाद अगली बात क्या है कि काम भावना शून्य, काम भावना शून्य। बालक के अंदर काम भावना नहीं होती, अपोजिट सेक्स का बच्चे के प्रति कोई आकर्षण नहीं रह जाता भाई। आपने अक्सर देखा होगा कि जो छह से बारह साल के बच्चे होते हैं ना, वो क्लास के अंदर जो लड़के होते हैं वो सारा दिन लड़कियों की शिकायत लगाएंगे कि मैडम देखो दीदी ऐसे कर रही है, दीदी नकल मार रही है, दीदी ने मेरी पेंसिल ले ली, दीदी यूं कर रही है। और जो लड़कियां होंगी ना वो लड़कों की शिकायत लगाएंगी कि भैया ऐसे कर रहे हैं, भैया वैसे कर रहे हैं। तो ये क्या है? ये बच्चे को अपोजिट लिंग का कोई भी आकर्षण नहीं होता। काम भावना क्या हो जाती है इस अवस्था के अंदर? काम भावना शून्य हो जाती है। काम भावना क्या हो जाती है? शून्य हो जाती है। उसके बाद देखिए अब बात कर लेते हैं कि सामाजिक विकास की आयु है। ये जो है सामाजिक विकास की क्या है? आयु है। तो इस अवस्था के अंदर सामाजिक विकास होता है बाल्य का। बालक समाज से जुड़ता है, सोशल है ना, समाज से जुड़ता है और बालक के ये विकास होता है सामाजिक भावनाओं का। अनेक समाज की बातें बालक के नई नई समझ में आती हैं, ठीक है। उसके बाद संग्रह करने की प्रवृत्ति, उसके बाद क्या कहेंगे? संग्रह करने की प्रवृत्ति, यानी कि बालक के अंदर टिकटों का, कंचों का संग्रह करने की प्रवृत्ति होती है। बालक के अंदर संग्रह करने की क्या होती है? प्रवृत्ति होती है। बालक जो है छह से बारह साल का कभी टिकटों को इकट्ठा करेगा, कभी कंचों, ये कंचे होते हैं ना खेलने वाले, इनका डिब्बा भर लेगा, ठीक है, और वो अनेक सिक्कों को इकट्ठा करेगा, अनेक पेन को इकट्ठा कर लेगा, पेंसिलों को इकट्ठा कर लेगा, इरेजर को इकट्ठा कर लेगा, क्योंकि ये जो आयु होती है ना, ये संग्रह करने की होती है। बालक नई नई चीजों का क्या करता है? संग्रह करता है, उनको इकट्ठा करता है, और उसको ऐसा करने में बड़ी खुशी होती है। तो संग्रह करने की बालक के अंदर क्या पाई जाती है? प्रवृत्ति पाई जाती है। जब बच्चा नई नई वस्तुओं का क्या करता है? संग्रह करता है, नई नई चीजों को क्या कर लेता है? इकट्ठा कर लेता है। उसके बाद निरुद्देश्य, उसके बाद है निरुद्देश्य भ्रमण करने की प्रवृत्ति। निरुद्देश्य भ्रमण भ्रमण करने की प्रवृत्ति। बालक जो है ना, वो बिना उद्देश्य के भ्रमण करता है। बालक का कोई उद्देश्य नहीं होता, वो बिना उद्देश्य के क्या करता है? भ्रमण करता रहता है, इधर से उधर घूमता रहता है। तो निरुद्देश्य भ्रमण करने की जो प्रवृत्ति है ना, बच्चा कभी बाहर जाएगा, कभी अंदर जाएगा, कभी कुछ काम करेगा, कभी कुछ काम करेगा। और अगर आप लोग बच्चे से पूछोगे कि तुम यूं बिना काम क्यों घूम रहे हो, तो बच्चा कहेगा यूं ही। बच्चा सारा दिन घूमता रहता है, इधर से उधर, उधर से इधर। तो निरुद्देश्य भ्रमण करने की प्रवृत्ति भी बालक के अंदर पाई जाती है। तो मैं ये मैंने आपको कुछ दस क्या बताई, मैंने आपको ये विशेषताएं बताई जो बालकों के अंदर पाई जाती है। ठीक है, एक तो मानसिक विकास होता है, रचनात्मकता का गुण आ जाता है, समूह की आयु होती है, औपचारिक शिक्षा की आयु होती है। देख लेना भाई, ये जो दस के दस है इनको आप याद कर लेना। ये आपका बाल्यकाल का, आपका बाल्यकाल से आप क्या समझते हो, अगर इस तरह का क्वेश्चन आता है एग्जाम के अंदर तो आपको ये सब लिखना पड़ेगा। ये बाल्यकाल के अंदर बालक के अंदर ये ये प्रवृत्तियां होती हैं। अच्छा, अब हम लोग बात कर लेते हैं किसकी, निर्धनता की। अब किसकी बात कर लेते हैं, निर्धनता की बात कर लेते हैं। निर्धनता माना गरीबी। ये कहता है कि पहले तो ये बताओ कि बाल्यकाल क्या होता है, और दूसरी बात ये बताओ कि गरीबी का बाल्यकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा। अब गरीबी किसको बोलते हैं? अगर कोई व्यक्ति, अगर कोई व्यक्ति अपने परिवार की जरूरतों को पूरा ना कर सके, अपने परिवार के खाने पीने की जरूरतों को, कपड़े लत्ते की जरूरतों को, सिर के ऊपर छत ना हो, पहनने के लिए जूते ना हो, ठीक है ना, और दोनों टाइम तीनों टाइम का खाना ना अगर वो कर सके अरेंज, तो उसको हम लोग गरीबी बोलते हैं भाई। ठीक है ना। क्या कहा मैंने कि अगर कोई व्यक्ति अपने परिवार की न्यूनतम आवश्यकताओं को भी अगर पूरा नहीं कर सकता, जो हमारी बेसिक नीड्स हैं, हमारी बेसिक नीड्स क्या है? हमें खाने के लिए रोटी चाहिए, पीने के लिए पानी चाहिए, कोई चाय दूध भी चाहिए, है ना, फिर पहनने के लिए मौसम के अनुकूल, सर्दी गर्मी के अनुकूल कपड़े चाहिए, पैरों में हमें जूते चप्पल चाहिए, पढ़ाने के लिए जब बच्चों को पढ़ाने की बात आती है तो बच्चों के स्कूल की फीस चाहिए, ठीक है। फिर बच्चों के यूनिफॉर्म के पैसे होने चाहिए, बच्चों की जो कॉपी किताब है, जितना भी स्टेशनरी का सामान है, सबके पैसे हमारे पास होने चाहिए। अगर कोई व्यक्ति इन बेसिक नीड्स को भी, परिवार की इन जरूरतों को भी वो पूरा नहीं कर पाता, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? गरीबी बोलते हैं। यही बात है ना, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? गरीबी बोलते हैं। फिर गरीबी किसे कहते हैं भाई? परिवार की, परिवार की न्यूनतम आवश्यकताओं को, न्यूनतम आवश्यकताओं को पूरा ना कर पाना ही, ना कर पाना ही गरीबी कहलाता है, गरीबी कहलाता है। ठीक है, कि परिवार की न्यूनतम आवश्यकताओं को पूरा ना कर पाना क्या कहलाता है? गरीबी कहलाता है। अच्छा, ये जो गरीबी होती है ना, इसका बालक के ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है? जो गरीबी हमारी होती है उसका एक बच्चे के ऊपर, एक बालक के ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है? देखो, गरीबी से बालक प्रभावित होता है। अगर कोई बच्चा गरीब घर से होता है ना, तो उसकी आवश्यकताएं पूरी नहीं होती, जबकि जो उसके संगी साथी है ना, उनकी आवश्यकताएं पूरी हो रही हैं। उसके जो मित्र हैं, उसके जो दोस्त हैं, वो अच्छा खाना खा रहे हैं, है ना, अच्छा फिर वो टिफिन के अंदर बढ़िया बढ़िया लाते हैं खाने के लिए, उनकी ड्रेसेस जो है, यूनिफॉर्म है, वो बहुत बढ़िया है, ठीक है, उनके पास जूते बहुत अच्छी क्वालिटी के हैं, उनके पास कॉपी किताबें बहुत अच्छी है, स्टेशनरी का सामान बहुत अच्छा है। लेकिन दूसरा जो उसका मित्र है, उसके पास खाने के लिए कुछ नहीं है, पहनने ओढ़ने के लिए भी बढ़िया नहीं है, ऐसे ही बस पुराने थोड़े कटे फटे कपड़े डालकर आता है। तो इससे बच्चे के ऊपर बहुत प्रभाव पड़ता है, क्योंकि बच्चे की बुद्धि ऐसी नहीं होती जो इन बातों को समझ सके कि भाई हमारे परिवार की आवश्यकताएं पूरी नहीं हो रही, हमारे गरीबी है। बच्चा कई बार क्या हो जाता है, कुंठित हो जाता है। कुंठित का मतलब कि बच्चा जो है ना, आप जैसे कहते हैं ना, फ्रस्ट्रेशन का शिकार हो जाता है। बच्चा अपने आप को हीन समझने लग जाता है, वो समाज में लोगों से घुलने मिलने में शर्माता है। बच्चे को ये फील होता है कि तेरे साथ तो बहुत गलत हो रहा है, क्योंकि तू अपने दूसरे मित्रों के, दूसरे दोस्तों के बराबर नहीं है। तो एक गरीबी का एक बाल्यकाल पर देखो, जब बच्चा 12 साल का हो जाएगा और उसके बाद जब वो किशोरावस्था में क्या हो जाएगा, किशोर हो जाएगा, यानी कि किशोरावस्था में जब वो बच्चा प्रवेश करेगा तो क्या होता है, बच्चा समझ जाता है अपने परिवार की हालातों को देखकर, बच्चा समझ जाएगा कि हाँ, कि हमारे घर में ऐसा नहीं है कि मैं नहीं कर सकता, मैं अफोर्ड नहीं कर सकता, मेरे पापा अफोर्ड नहीं कर सकते। लेकिन 6 से 12 साल के बच्चे में इतनी समझ नहीं होती कि वो इन बातों को समझ सके। जैसे वो अपने पापा से कहेगा कि मुझे नए जूते दिला दो, बड़े सुंदर से अच्छे से, मेरे दोस्त के पास वैसे ही हैं। उसके पापा कहेंगे कि बेटा अभी इन्हीं से काम चला, इन्हीं को थोड़ा ठीक करवा देते हैं, मरम्मत करवा देते हैं, जूते बाद में लेंगे, मेरे पास पैसे नहीं है। तो बच्चा इस बात को नहीं समझ पाएगा क्योंकि बच्चे के अंदर इतनी बुद्धि नहीं है। वो अपने पापा से कहेगा कि आपके पास क्यों नहीं है पैसे, मेरे दोस्त इतने सुंदर सुंदर जूते डाल के आते हैं, है ना, मेरे जो मित्र हैं इतने अच्छे अच्छे कपड़े डालते हैं, मेरे दोस्त के पास नया बैग है वो अभी लेकर आया है बड़ा सुंदर सा, आप हमें पैसे क्यों नहीं देते? क्योंकि बच्चे की बुद्धि में ये बात नहीं बैठती कि मेरे पापा के पास पैसे नहीं है, मेरे पापा अफोर्ड नहीं कर सकते, हमारे घर में है जो गरीबी है। तो इसका बाल्यकाल पर क्या प्रभाव पड़ता है? देखो भाई, जो 0 से 6 वर्ष तक का बच्चा होता है वो तो शिशु होता है, वो तो क्या होती है, शैशवावस्था होती है। शैशवावस्था, इस अवस्था में बच्चे को अमीरी गरीबी से कोई लेना देना नहीं होता। बच्चे को कोई लेना देना नहीं होता कि हम अमीर हैं या गरीब हैं, क्योंकि 6 साल तक का बच्चा इन बातों को नहीं समझ पाता। दूसरी बात, 6 साल तक का बच्चा किसी दूसरे की चीज को देखकर यह भी नहीं कहेगा कि नए जूते ले दिला दो, नए कपड़े दिला दो, क्योंकि उसको इतनी समझ नहीं है, वो भी छोटा है। और 12 साल के बाद बच्चा समझदार हो जाएगा। अब ना समझी की उम्र कौन सी हो गई, 6 से 12 साल जो बाल्यकाल है वो ना समझी की उम्र हो गई ना। इसीलिए आपके B.Ed 1st Year के इस पेपर के अंदर बाल्यकाल के बारे में पूछा गया है कि जो एक बच्चा बालक होता है ना, बाल्यकाल के अंदर बच्चा जो है निर्धनता उसके ऊपर क्या प्रभाव डालती है। यानी कि अगर माँ बाप निर्धन हो तो बाल्यकाल के अंदर बच्चा कैसा हो जाता है, वो निर्धनता कैसा प्रभाव डालती है। ठीक है, तो पढ़ते हैं इसको हम लोग अब। तो देखिए, बालपन पर गरीबी की समस्याएं, बालपन पर गरीबी की समस्याएं आपको ये इसलिए पढ़ाया जा रहा है क्योंकि आपके क्लास के अंदर जो बच्चे होंगे ना, हो सकता है किसी बच्चे के साथ इस तरह की समस्या हो, बच्चा बिल्कुल गरीब घर से हो, तो बच्चा किस प्रकार का हो जाता है, आप कैसे समझ सकते हैं उस बच्चे को। ये एक टीचर के लिए जानना जरूरी है कि गरीबी की एक बालक के ऊपर गरीबी का क्या प्रभाव पड़ता है, बालक की दशा कैसे हो जाती है। कई बार तो बालक है ना, बाल अपराधी भी बन जाते हैं, हत्या करनी, चोरी करनी, डकैती करनी, ये सारी चीजें है ना बच्चा सीख जाता है क्योंकि उसकी आवश्यकताएं पूरी नहीं होती और वो फिर गलत रास्ते पर कई बार चल पड़ता है।
तो देखो गरीबी बहुत बड़ी समस्या है, हमें पता है, धन का अभाव है, कमी है, उसको गरीबी कहते हैं। बालक पर क्या प्रभाव पड़ता है? आवश्यकताओं की पूर्ति में कठिनाई। पहली बात तो ये होगी कि जो आवश्यकताएं होंगी ना बच्चे की, वैसे तो मैंने आपको ये समझा ही दिया लगभग, लेकिन फिर भी हम आपको लिखना कैसे है एग्जाम के अंदर ये बताने के लिए मैंने आपको नोट्स में से मैं आपको करवा रही हूं कि आपको एग्जाम में कैसे लिखना है। पहले आप क्या बताओगे, बालक के बारे में बताओगे, फिर बताओगे कि अनेक समस्याओं को गरीबी जन्म देती है, गरीबी में का बाल मन पर बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है और अनेक समस्याएं बालक के सामने आ जाती हैं। तो पहली समस्या क्या कहेंगे, आवश्यकताओं की पूर्ति में कठिनाई। जो हम उसकी नीड होगी ना उसमें फुलफिलमेंट नहीं होगी उनकी। गरीबी के कारण अपने बच्चों की आवश्यकताओं को पूरा नहीं कर पाते माता पिता, जिससे बालपन में ही बच्चों में हीन भावना आ जाती है। बच्चे के अंदर क्या हो जाती है, हीन भावना, और उसका जो पूरा व्यक्तित्व है ना वो विकृत, विकृत का मतलब बिगड़ जाता है। बच्चे का पूरा व्यक्तित्व ही खराब हो जाता है, पूरा व्यक्तित्व ही बालक का क्या हो जाता है, बिगड़ जाता है। ठीक है, उसके बाद अगली बात है हमारी क्या कि पारिवारिक विघटन। अगली बात क्या है, पारिवारिक विघटन। ये पारिवारिक विघटन क्या है कि निर्धनता का प्रतिकूल प्रभाव परिवार पर पड़ता है, परिवार में रहने वाले बच्चे भी प्रभावित होते हैं और गरीबी के कारण परिवार में संघर्ष, संघर्ष माना स्ट्रगल, और कलह, कलह का मतलब क्या होता है, लड़ाई झगड़ा। कलह का मतलब क्या होता है, लड़ाई झगड़ा। गरीबी के कारण लड़ाई झगड़े का वातावरण उत्पन्न हो जाता है, जिससे परिवार बिखर जाता है। विघटित होने का मतलब क्या होता है, जिससे परिवार क्या हो जाता है भाई, बिखर जाता है, जिससे परिवार बिखर जाता है। इससे बच्चों के विकास में क्या आती है, बाधा आती है। ये बात बच्चों के विकास में क्या करती है, बाधा उत्पन्न कर देती है, क्योंकि परिवार में लड़ाई होगा, लड़ाई होगी, झगड़ा होगा, कलह होगा और सभी स्ट्रगल करेंगे लाइफ के अंदर, परिवार के अंदर, तो क्या होगा, परिवार कई बार टूट भी जाता है। उसके बाद शैक्षिक पिछड़ापन, एजुकेशनल बैकवर्डनेस। गरीबी का प्रभाव बच्चों की शिक्षा पर भी पड़ता है, बिल्कुल पड़ता है भाई। जो गरीब होते हैं अपने बच्चों का उचित प्रबंध अच्छे स्कूलों में नहीं पढ़ा सकते। गरीब होगा वो कोई ठीक ठाक स्कूल में पढ़ाएगा बच्चे को या सरकारी स्कूल में डाल देगा जहां पर बच्चे की पढ़ाई होगी नहीं। परिणाम क्या होगा, बच्चा पिछड़ जाएगा शिक्षा में। परिणाम क्या होगा, बच्चा जो है वो शिक्षा के अंदर पिछड़ जाएगा। एक मिनट, एक तो होता है जहां पर बच्चा वास्तव में ही पिछड़ा हुआ है, यानी कि बच्चा वास्तव में ही नालायक है, एक तो ये बात होती है, बच्चा वास्तव में क्या है, नालायक है। और दूसरी बात क्या है कि बच्चा नालायक नहीं है, बच्चा तो सही है, लेकिन गरीबी का प्रभाव है तो बच्चा एजुकेशन में पिछड़ रहा है। बच्चा सही है, बच्चे की बुद्धि सही है, कैचिंग पावर सही है, सही कैच करता है बच्चा, अच्छा पढ़ता है, लेकिन गरीबी इतनी है परिवार के अंदर, गरीबी के कारण बच्चा क्या हो रहा है, पिछड़ रहा है। क्यों? तो बढ़िया स्कूल में नहीं पढ़ा सकते माता पिता, जितना भी स्टेशनरी का सामान है वो बच्चे के लिए नहीं प्रोवाइड करवा सकते, तो परिणाम क्या हो जाएगा, बच्चा पिछड़ने लग जाएगा। ठीक है, निम्न आकांक्षा स्तर, नेक्स्ट है हमारा निम्न आकांक्षा स्तर। आकांक्षा का मतलब क्या होता है, इच्छा। आकांक्षा का मतलब क्या है, इच्छा। गरीब परिवार के बच्चों का जो इच्छा स्तर है और उपलब्धि स्तर है वो बचपन में ही गिर जाता है, क्योंकि बच्चे की जो इच्छाएं होती है ना, बच्चे की इच्छाएं ये बार बार मार दी जाती हैं, इच्छाएं मारी जाती हैं बार बार। बच्चे का मन होता है कि मुझे ये खरीदना है, मुझे ये चाहिए, मुझे आइसक्रीम खानी है, चॉकलेट खानी है, जैसे दूसरे बच्चे खाते हैं, मुझे पार्क में घूमने जाना है, मस्ती करनी है, खूब बढ़िया जीवन जीना है। माता पिता नहीं कर पाते अफोर्ड, माता पिता बच्चे को बढ़िया खाना नहीं दे पाते, अच्छे कपड़े लत्ते नहीं दे पाते, तो बच्चा धीरे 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 क्या हो जाता है, बच्चा पिछड़ना शुरू कर देता है। बच्चे का जो आकांक्षा स्तर है ना, इच्छा स्तर है, वो गिर जाता है। देखो एक बात हमेशा मेरी याद रख लेना कि अगर जीवन में आगे बढ़ना है तो आपका जो इच्छा स्तर है ना, इच्छा स्तर वो हाई होना चाहिए। आपकी इच्छाएं होनी चाहिए कि भी मेरे पास एक गाड़ी हो, बंगला हो, ये हो, वो हो, तभी आप आगे बढ़ सकोगे। जो इंसान ये मान लेता है ना कि जितना भगवान ने दे दिया ठीक है, बस दाल रोटी चल रही है, दाल रोटी खाओ और प्रभु के गुण गाओ, जिसने ये समझ लिया वो जीवन में कभी आगे नहीं बढ़ सकता। देखो भाई, गरीब के घर में पैदा होना अपनी किस्मत होती है, गरीब के घर में पैदा होना किस्मत है। अब्दुल कलाम ने कहा था एक बार, अब्दुल कलाम कौन है, हमारे राष्ट्रपति, कि गरीब के घर में पैदा होना किस्मत है, पर गरीब मरना किस्मत नहीं है। गरीब के घर में कोई बच्चा पैदा हो गया, बच्चा क्या करे, किस्मत है, भगवान ने पैदा कर दिया। लेकिन अगर वो गरीब मरता है तो इसका मतलब उसके अंदर कमी है, उसके अंदर क्या है, कमी है, वो जीवन में कुछ कर नहीं सकता। भगवान ने हमारे दो हाथ दिए, दो पैर दिए, दो आंखें, दो कान दी है, अपना बढ़िया दिमाग दिया है, तो हम क्या गरीबी को नहीं उखाड़ फेंक सकते अपने घर से? बिल्कुल फेंक सकते हैं। अगर व्यक्ति मेहनत करे, आगे बढ़ने की इच्छा हो, ललक हो, तो वो क्यों नहीं आगे बढ़ेगा भाई? जरूर बढ़ेगा, है ना। तो गरीब के घर में पैदा हो गए कोई बात नहीं, पर गरीब मरे ना कोई। अपने जीवन को इतना बढ़िया बना ले अपनी मेहनत से, है ना, कि वो आगे बढ़ता चला जाए, पीछे ना मुड़कर देखे। तो क्या इसका आकांक्षा स्तर और उपलब्धि, उपलब्धि का मतलब जो हम हासिल करते हैं। बच्चे की जब इच्छा ही मर जाएगी तो वो क्या हासिल करेगा? वो बचपन में ही गिर जाता है। इसका जो प्रभाव है प्रतिकूल, वो बालक के मानसिक विकास पर पड़ता है, बालक के सामाजिक विकास पर पड़ता है, संवेगात्मक विकास पर पड़ता है और आर्थिक विकास पर। देखो एक चीज कितने विकास को प्रभावित करती है। अगर बालक का आकांक्षा स्तर गिर जाएगा, उपलब्धि स्तर गिर जाएगा, तो बालक का मानसिक विकास कभी भी अच्छा नहीं हो सकता। मानसिक विकास का मतलब क्या है? बुद्धि। बालक की जो बुद्धि है ना, उसका विकास नहीं हो सकता भाई। ना ही बालक का सामाजिक विकास होगा। समाज के अंदर बालक अपने आप को एडजस्ट नहीं कर पाएगा, क्योंकि उसको समाज के अंदर हीन भावना महसूस होगी कि मैं तो हीन हूं, मैं तो ये कर ही नहीं सकता। उसके बाद बच्चे का संवेगात्मक ज्ञान की इमोशनल डेवलपमेंट, संवेगात्मक माना इमोशनल डेवलपमेंट जो है वो बच्चे का नहीं होगा। संवेगात्मक विकास है ना वो भी रुक जाएगा, और आर्थिक विकास तो रुकेगा ही रुकेगा। अरे जब आगे बढ़ने की इच्छा ही नहीं होगी तो किस लिए कमाएगा? नहीं कमाएगा बच्चा, वो कमाने की तरफ ध्यान नहीं देगा। वो सोचेगा ठीक है दाल रोटी चल रही है, थोड़ा बहुत मिल जाता है खाने के लिए, चलो कपड़े है तन ढकने के लिए थोड़े बहुत मिल रहे हैं, ठीक है भाई। और ये जो गरीब है, ये झुग्गी झोपड़ी वाले होते हैं, ये और होते हैं, ये क्यों मांगते हैं? क्योंकि इनको आदत पड़ी हुई है गरीब रहने की, ये आगे बढ़ना नहीं चाहते। जैसे एक बार आ, एक जो महिला थी, बिल्कुल हट्टी कट्टी, बिल्कुल जवान यंग, और वो मेरे को कह रही है कि दस रुपए दे दे। मैंने कहा भाई देख तू दस दस रुपए मांग रही है तो कोई काम कर लो, काम थोड़ा है ये। जो जैसे कोई मकान बनता है वहां पर भी ईंटें ढोने का काम है, रोड़ी फोड़ने का काम है, है ना, और भी घरों में भी काम मिल जाता है, भी कोई साफ सफाई का काम है तो झाड़ू पोछा वगैरह कर ले कोई और। मैं कहा काम कर ले, ये इतनी अट्टी कट्टी लेडी और सारा दिन मांगती हुई घूम रही है, तो काम करया कर। तो पता है उसने मेरे को क्या जवाब दिया, बोला ये भी तुम्हारा काम ही है मांगने का, हमारा तो यही काम है, यही बिजनेस है हमारा तो मांगने का। उसने मुझे ये जवाब दिया कि हमारा तो बिजनेस यही है मांगने का। अब बताओ क्या कहें उसको, अगले ने बिजनेस बना रखा है कि पैसे मिल जाएंगे मांगने से, हाथ फैलाने से, दस रुपए दे दे, पांच रुपए दे दे, चल दो ही दे दे, चाय पिया दे, है ना, कहेगा बिस्कुट का पैकेट दिला दे। इनको आदत पड़ी हुई है। ये गरीब के घर में पैदा हुए हैं, गरीब ही मर जाएंगे वो लोग, लेकिन अगर उनके अंदर हिम्मत हो ना आगे बढ़ने की कि भाई हमें कुछ करना है, मेहनत करनी है। अरे काम बहुत है दुनिया के अंदर, काम की कोई कमी नहीं है, हर कदम कदम पर ये कंस्ट्रक्शन का काम चलता है, कहीं भी काम कर ले जाकर बंदा, घरों में सफाई कर ले। अगर जेंट्स है तो उसके लिए तो बहुत सारी अपॉर्चुनिटी है, जेंट्स तो कुछ भी कर सकता है आदमी तो। लेकिन इन्होंने अपना ये नीति मान ली, भाग्य मान लिया कि भाई गरीब पैदा हो गए ना तो गरीब ही मरेंगे, अपने को आगे बढ़ना ही नहीं है, बोले मांग के खा लेंगे, तो ये मांग खानी जात हो जाती है फिर बाद में। तो हमेशा आगे बढ़ना चाहिए। गरीबी जो है ना, अब वो जो मांग रही थी ना वो लेडी जिसने मेरे को ये जवाब दिया कि ये भी तो काम ही है, उसका आकांक्षा स्तर है वो गिर चुका है, आगे बढ़ने की उसमें इच्छा ही नहीं है, आगे बढ़ने की इच्छा नहीं है। उपलब्धि का मतलब क्या होता है? अचीवमेंट, यानी कि वो कुछ अचीव ही नहीं करना पाती, कर सकती जीवन के अंदर। जो अचीवमेंट लेवल है ना वो भी गिर चुका है। उससे क्या हो गया, उसका मानसिक बुद्धि वैसी होगी मांगने वाली, समाज के अंदर तो उसका विकास ही खैर क्या है, समाज में तो उसको जानता ही कौन है इनको, है ना। उसके बाद इनके इमोशंस है, यानी कि कोई शर्म नहीं है मांगने में, अपने दुखड़े बताने में झूठे झूठे, और आर्थिक विकास तो हो ही गया प्रभावित। तो यानी कि पूरा व्यक्तित्व ही प्रभावित होता है। हुआ ना क्लियर, आ गया समझ में? उसके बाद देखो ये क्या हो गया, एक मिनट भाई, ये मेरे से कुछ इसमें डिजिटल बोर्ड है, मेरे से कुछ इसमें दब गया भाई, और इसके कारण ये चल नहीं रहा। एक मिनट ठहरो, हो सकता है आ गया। एक मिनट ठहरो भाई, मेरे से कुछ दब गया इसके अंदर और ये हो नहीं रहा। हाँ जी, अब दोबारा करते हैं। एक मिनट, एक मिनट ठहरिए भाई। हाँ जी, ये मेरे से तो वही है स्क्रीन शेयरिंग।
देखते हैं, अगर शुरू हो गया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो हम लोग करते हैं अभी, ठीक है। क्योंकि जो टेक्निकल टीम का हमारा बंदा है ना, उसको कोई काम हो गया और वो उठ के अभी अभी यहाँ से चला गया, अभी गया वो, दो चार मिनट हुई है, उसने उसको कोई काम था और वो अभी अभी चला गया। चलो आ, हम ये इस हमारे लेक्चर को यहीं पर ख़त्म करते हैं, क्योंकि देखो मेरे से ये हो नहीं रहा, थोड़ा ये टेक्निकल टीम का काम है और मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मैं इसके अंदर कौन सा प्रेस करूं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है हम यहीं पर कंप्लीट करते हैं। और हमारा जो यह निर्धनता वाला बीच में रहता है और वैश्वीकरण वाला भी रहता है, तो हम इसको नेक्स्ट में करेंगे, ठीक है।